नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study path with Ritu पर। तो आज एक बार फिर हम पढ़ेंगे महिला और बाल अपराध से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी। हमने इससे पहले दो सेशन जो हैं वो तीस तीस क्वेश्चंस के कर लिए हैं। आज जो होगा वो हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन होगा भाई, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैंने जितने हो सकते थे उतने क्वेश्चन इसमें लेके आई हूँ। और जैसी आपकी डिमांड थी कि भाई मैडम आंसर भी साथ डालो, तो मैंने जो है ना आज के सेशन जो है उसमें आंसर भी साथ ले लिए ताकि आपको भी कोई दिक्कत नहीं हो। तो चलो स्टार्ट करते हैं। और एक बार मेरे को कमेंट में ये ज़रूर बता देना कि आपको जो है क्लास कैसी लगी और कितने क्वेश्चन आपके सही हुए, जैसा कि हमारे पहले वाली क्लास में किया था। तो चलो स्टार्ट करते हैं। पहली आती है, पहला क्वेश्चन है राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो। राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो की स्थापना किस समिति की सिफारिश के आधार पर की गई? कुछ दिन पहले ही मैंने आपको इस संबंध में पढ़ाया था। तो इसका आंसर रहेगा टंडन समिति। क्लियर है सभी को यहाँ तक? महिला एवं बाल अपराध विभाग की जो स्थापना है वो कब की गई? तो महिला एवं बाल विकास विभाग जो है उसकी स्थापना होती है उन्नीस सौ पिचासी में। और भाई अगर आपको क्लास अच्छी लगती है तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक किया करो, शेयर किया करो, ताकि हमारा भी हौसला बढ़े कि हम भी आपको, कि भाई अगर आप अच्छा सा रिस्पॉन्स दोगे तो हम भी आपको अच्छा रिस्पॉन्स देंगे। मैं भी मैं भी एक ये कि मोटिवेशन मिलता है कि हाँ सभी को जो है क्लास अच्छी लग रही है। अब देखो हमारी भी जॉब ऐसी है कि उसमें मैं आपको टाइम निकाल के, टाइम निकालना पड़ता है, टाइम निकाल के आपको जितना हो सकता है उतना मेहनत करके आपको क्वेश्चंस लेके आते हैं या और कोई जानकारी और कोई टॉपिक आपके लिए लेके आते हैं। तो हमारी भी अपेक्षा रहती है कि जो भी हम आप जो हमारी क्लासें देख रहे हैं वो आप में अच्छा रिस्पॉन्स दें, आपको अच्छी क्लास लगे। जैसे थर्ड क्वेश्चन है राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड विभाग का मुख्यालय कहाँ है? ये मैंने आपको पहले पढ़ा दिया था, जो पढ़ा दिया था उन्हीं टॉपिक्स में से क्वेश्चन लेके आए हैं। नई दिल्ली में जो है राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो जो है उसका मुख्यालय है। महिला एवं बाल विकास विभाग का नाम बदलकर, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई देखना, महिला एवं बाल विकास विभाग का नाम बदलकर महिला एवं बाल विकास मंत्रालय कब किया गया? तो ये किया गया 2006 में। नेक्स्ट है दहेज प्रथा पर प्रतिबंध लगाने हेतु देश में दहेज निरोधक अधिनियम कब लागू किया गया? तो ये किया गया एक जुलाई दो उन्नीस सौ इकसठ को। एक जुलाई उन्नीस सौ इकसठ को दहेज प्रथा पर प्रतिबंध लगाने वाला जो अधिनियम बना था वो लागू किया गया था। निर्भया एक्ट को कब लागू किया गया? निर्भया एक्ट के संबंध में भी आपको अच्छे से पढ़ा दिया गया है। तीन अप्रैल 2013 को जो है निर्भया एक्ट को लागू किया गया। हिंदू विवाह कानून किस वर्ष में पारित होता है? तो ये होता है उन्नीस सौ पचपन में पारित।
पूर्व गर्भाधान और प्रसव पूर्व निदान तकनीकी अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे, जिसे बोलते हैं P C P N D T, को कब लागू किया गया? तो इसे किया गया एक जनवरी उन्नीस सौ छियानवे। इससे संबंधित ही एक योजना चल रही थी भाई, मुखबिर योजना। मुखबिर योजना के संबंध में भी आपको बता दिया गया है पहले। इसमें जो मुखबिर है जो सूचना देता है इस संबंध में, उसको तीन लाख रुपए की जो है वो प्रोत्साहन राशि दी जाती है इस योजना के तहत। और ये जो तकनीक आती है कि आप पूर्व गर्भाधान और प्रसव पूर्व निदान तकनीकी अधिनियम जो है इसको लागू किया गया एक जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को। राजस्थान डायन प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2015 को कब लागू किया गया? तो इसे किया गया 26 जनवरी 2016 को लागू। तीन तलाक, एक आता तीन तलाक अधिनियम जो है वो कब लागू किया गया? तो तीन तलाक अधिनियम लागू होता है एक अगस्त 2019 को, तीन तलाक। एक है मीटू अभियान की शुरुआत कब हुई? मीटू अभियान जो है इसकी शुरुआत 2017 में होती है। ये एक सोशल मीडिया का माध्यम होता है। तो मीटू अभियान है, इसकी शुरुआत 2017 में होती है। सर्वप्रथम मीटू वाक्यांश जो है, इस शब्द का प्रयोग, कि ये जो मीटू शब्द है, मीट टू, इस शब्द का प्रयोग सबसे पहले कब किया गया? तो ये जो है 2006 में सबसे पहले इस शब्द का प्रयोग किया गया। मानव तस्करी रोकथाम सुरक्षा व पुनर्वास बिल के तहत जिला स्तर पर राज्य स्तर के द्वारा, राज्य सरकार के द्वारा किस अधिकारी की नियुक्ति की जाती है मानव तस्करी से संबंधित? तो इस संबंध में जो है एंटी ट्रैफिकिंग जो पुलिस अधिकारी है उसकी नियुक्ति की जाती है। इनके ऑप्शंस जो है इनमें भी कंफ्यूज हो जाते हैं कई बार। कई बार हम सोचते हैं कि यार ये तो नोडल अधिकारी होगा या पुलिस अधिकारी होगा, नहीं, ये एंटी ट्रैफिकिंग पुलिस अधिकारी होता है। मानव तस्करी रोकथाम सुरक्षा व पुनर्वास बिल किस वर्ष अधिनियमित किया गया? तो ये किया गया 2018 में। महिलाओं को प्रसूति सहायता प्राप्ति करने का जो अधिकार है किस अनुच्छेद के तहत दिया गया? तो आर्टिकल बयालीस जो है उसमें महिलाओं को प्रसूति अवकाश जो है वो दिया जाता है छह महीने का। फिर आता पोक्सो कानून का उद्देश्य क्या है? कि जो पोक्सो कोर्ट है, पोक्सो एक्ट बना गया है, इसका उद्देश्य आता है कि इस कानून में बच्चे की राहत के लिए मुआवजे का भी प्रावधान है। यह कानून बाल यौन शोषण के तहत आने वाले जो व्यवहार हैं उन अपराधों को घोषित करता है। ऐसे अपराधों से निपटने के लिए संवेदनशील प्रक्रिया निर्धारित करता है ताकि उसमें बच्चे की भागीदारी सुनिश्चित हो सके। ये पोक्सो जो है ये सिर्फ लड़कियों या लड़कों के लिए नहीं, ये सभी जो वर्ग के लड़के लड़कियां ट्रांसजेंडर है सभी के लिए लागू है। तो इसमें आ जाएगा उपयुक्त सभी। लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम पारित होता है 2012 में। बाल अधिकारों के संरक्षण व पुनर्वास के लिए निदेशालय बाल अधिकारिता का गठन जो है वो कब किया गया? तो 17 मई 2013 को इससे संबंधित जो अधिनियम है उसका गठन किया गया।
बाल विवाह निषेध अधिनियम, बाल विवाह से संबंधित जो निषेध अधिनियम है इसकी स्थापना होती है 2006 में। बाल विवाह निषेध अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया? तो ये लागू किया गया नवंबर 2007 को। अब देखना इस पहले वाला क्वेश्चन क्या है, बाल विवाह निषेध अधिनियम है कब का है? 2006 का। बाल विवाह निषेध अधिनियम 2006 लागू कब होता है? नवंबर 2007 को। बाल विवाह मुफ्त मुक्त राजस्थान साझा अभियान की जो शुरुआत है वो कहाँ से होती है? तो जयपुर से। कि बाल विवाह मुक्त राजस्थान, कि यहाँ पर बाल विवाह नहीं होते, इस अभियान की जो शुरुआत है वो जयपुर से की गई। शारदा एक्ट कब लागू हुआ? तो शारदा एक्ट है ये लागू होता है 1 अप्रैल 1930 को। 1 अप्रैल 1930 को ये लागू होता है। इसको जो है समाप्त कब किया गया? तो शारदा एक्ट को समाप्त किया गया 2006 में। ठीक है, क्वेश्चन देखो आप यहाँ पे, शारदा एक्ट लागू हो, होता है 1 अप्रैल 1930 से, समाप्त कर दिया जाता है 2006 को, इसको समाप्त कर दिया जाता है। शारदा एक्ट के स्थान पर फिर एक नया अधिनियम ला जा, लाया जाता है कि 2006 में तो इसे समाप्त कर दिया, फिर इसकी जगह एक नया अधिनियम लाया जाता है, वो लागू होता है 1 नवंबर 2007 को। अनमेल विवाह और बाल विवाह निषेध अधिनियम सबसे पहले अलवर रियासत ने कब लागू किया? अब देखो इसमें क्वेश्चन दो हो गए। अनमेल विवाह और बाल विवाह निषेध अधिनियम सबसे पहले किस रियासत में लागू हुआ? अलवर में। कब लागू होता है? 10 दिसंबर 1903 को। सर्वप्रथम बाल विवाह के बारे में जानकारी किसके शासन काल से मिलती है? ये पुराना क्वेश्चन है भाई, ये मैंने इतिहास से ले लिया है। इसमें है हर्षवर्धन, क्योंकि भाई बाल महिला बाल विवाह बाल अपराध है तो इसमें क्या है कि बाल बच्चों से संबंधित है, तो बाल विवाह ये भी पूछ सकते हैं कि बाल विवाह के बारे में जानकारी किसके शासनकाल से मिलती है, तो हर्षवर्धन के शासनकाल से मिलती है। कारखाना कानून अधिनियम कब पारित होता है? तो कारखाना कानून अधिनियम जो है ये 1948 को पारित होता है। बाल श्रम अधिनियम 1986 किस संगठन के प्रावधानों के अनुरूप है? यानी कि बाल श्रम अधिनियम 1986 है वो किसके अनुरूप है, किसके अंतर्गत आता है? तो अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन जो है उसके अंतर्गत आता है। विश्व बाल श्रम निरोध दिवस की जो विश्व बाल श्रम निरोध दिवस है ये मनाया जाता है 12 जून को। समग्र बाल सुरक्षा योजना कब प्रारंभ की गई? तो समग्र जो बाल सुरक्षा योजना है वो प्रारंभ होती है 2009-10 से।
भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद है जो 14 वर्ष की कम आयु के बच्चों को फैक्ट्री में कार्य या अन्य जोखिम भरा कार्य करने से रोकता है? वो आता है आर्टिकल 24 कि 14 वर्ष से कम आयु के बच्चे हैं उनसे जोखिम भरा कार्य नहीं करवाया जाएगा, ये आता है आर्टिकल 24 में। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद है जो पुरुष के साथ स्त्री को भी सम्मान कार्य के लिए सम्मान वेतन, सम्मान कार्य के लिए सम्मान वेतन आता है आर्टिकल उनचालीस में। नीति निर्देशक तत्व जो है उनमें जो है इनके संबंध में बताया गया है कि सम्मान कार्य के लिए सम्मान वेतन पुरुष के सम्मान ही, वो आता है आर्टिकल 39 में। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत बेगार प्रथा को समाप्त कर दिया गया? तो कौन सा आर्टिकल है जिसके तहत बेगार प्रथा को समाप्त कर दिया गया? तो आर्टिकल 23 में। और 14 वर्ष से कम आयु के बच्चों से जोखिम भरा कार्य नहीं करवाया जाएगा आर्टिकल 24, और बेगार प्रथा आती है आर्टिकल 23। ये हमारे जो है क्वेश्चन है भाई, जितने बने उतने तक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं लेके आई हूँ। योजनाओं से संबंधित भी हम देखेंगे, कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं तो उनको ज़रूर लेके आएंगे। योजनाएं जो है वो कई हमारे जो साथी हैं उनका कमेंट है कि मैडम योजनाएं कराओ, इनसे संबंधित तो आते ही नहीं है। तो महिला एवं बाल अपराध, इससे संबंधित जो भी अधिनियम है या इनसे संबंधित जो भी योजनाएं हैं, इनसे संबंधित जो जो भी एक्ट बनाए गए वो सारी चीज़ें आएंगी, आर्टिकल हैं, संवैधानिक प्रावधान है। तो अब देखो योजनाएं जो है मैंने सबसे पहले आपको योजनाएं ही करवाई थी। महिला और बाल अपराध में महिलाओं और बच्चों से संबंधित अलग अलग योजनाएं आपको करवा रखी हैं। एक बार डिस्क्रिप्शन में लिंक में जाकर देखिए, प्लेलिस्ट में जाकर देखिए, आपको ज़रूर क्लास मिल जाएगी, उसको अच्छे से देखिए, ठीक है। और कोई अपडेट होती है आपको ज़रूर देंगे, और अच्छे से क्लास जो है उसको देखो, बार बार इसका रिवीजन करो, ज़्यादा कुछ नहीं है। और रही बात जो एग्जाम की है, तो एग्जाम देखो भाई होना ही है, परीक्षा हो जाती है उसके बाद एग्जाम होगा ही, तो अच्छे से तैयारी करते रहो। हमसे जो बन पड़ेगा वो हम ज़रूर करेंगे। और आपकी जो हमारी अपेक्षा है कि भाई आप जो हमारे क्लास को लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो, वो ज़रूर करना। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद।